Hello everyone, welcome to the Art and Craft Villa. I'm Kiran Raje and I'm back with new creative idea. So guys, जैसे कि आपने थंबनेल में देख ही लिया है और कैप्शन में भी आपने देख लिया है, आज हम करने वाले हैं Bottle Art. आप लोगों को तो पता ही है मैंने कितना सारा ग्लास बॉटल्स का कलेक्शन कर रखा है, तो बहुत सुंदर सुंदर से Bottle Art हम कर रहे हैं। आप डिस्क्रिप्शन देखना बिल्कुल नहीं भूलिएगा। अगर आपने पहले के Bottle Art के कलेक्शन अगर नहीं देखे हैं तो जल्दी से आप डिस्क्रिप्शन में चेक कर लीजिएगा और वहां से इस वीडियो के देखने के बाद में वो वीडियोस भी आप देख लीजिएगा। गाइस, आज का वीडियो है कुछ स्पेशल, तो बिना कुछ मिस किए आपको पूरा वीडियो देखना है। थोड़ा सा इस वीडियो में मिस्टेक हुआ है बट कोई बात नहीं, मैंने पूरी कोशिश की है इसे कवर करने की। चलो हम वीडियो स्टार्ट करते हैं, बट वीडियो स्टार्ट करने से पहले एक बार आप चेक कर लीजिए क्या आपने चैनल को सब्सक्राइब कर दिया है, क्या आपने बेल आइकन प्रेस कर दिया है। अगर नहीं किया है तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकन प्रेस कर दीजिए ताकि आपको मेरे अपकमिंग वीडियोस के नोटिफिकेशन मिलते जाए। So thank you guys, without wasting time let's start.
So guys, मैंने यहाँ ली है Glass Bottle. आप किसी भी साइज और शेप की Glass Bottle ले सकते हैं। सबसे पहले हमें स्टिकर्स रिमूव करने हैं और बॉटल को अच्छे से क्लीन कर लेना है। उसके बाद मैंने लिया है Fevicol. Fevicol में मैंने थोड़ा सा पानी मिक्स कर लिया है और इसे डाइल्यूट कर लिया है। पूरा Fevicol अच्छे से हमें बॉटल पर स्प्रेड करना है, कोई भी पार्ट रहना नहीं चाहिए। फ्लैट ब्रश की हेल्प से मैं इस तरह से बॉटल पर ग्लू स्प्रेड कर रही हूँ। ग्लू लगाने के बाद हमें पूरी बॉटल को Tissue paper से इस तरह से कवर कर लेना है। Tissue paper का एक लेयर भी लगाएंगे तो भी चलेगा। Tissue paper लगाने के बाद में उसके ऊपर फिर से आपको ग्लू लगाना है। थोड़े थोड़े से रिंकल्स रहेंगे, टेक्सचर आएगा, बहुत ही सुंदर लगेगा गाइस। तो ये हमारा बैकग्राउंड रहेगा बॉटल का, इसलिए हमने पूरे Tissue papers के ऊपर इस तरह से ग्लू लगा दिया है। जो बॉटल का बचा हुआ पार्ट है उसके ऊपर भी, नेक पर भी, सब जगह हमें इसे Tissue paper से इस तरह से कवर कर लेना है। पूरा Tissue paper से कवर होने के बाद में इस बॉटल को अच्छे से ड्राई होने देना है और ड्राई होने के बाद में ये बॉटल कुछ इस तरह की लगेगी। अब हमें लेना है Air dry clay. मैंने यहाँ लिया है मोल्डेड क्ले और इसके दोनों कंपोनेंट रेजिन एंड हार्डनर को मैंने अच्छे से मिक्स कर लिया है। गाइज, मिक्सिंग का आपको प्रॉपरली ध्यान रखना है, अच्छे से मिक्स करना है और मिक्स होने के बाद में ये कुछ इस तरह का लगेगा। अब मैंने कुछ टेल्कम पाउडर लिया है ताकि ये मेरे सरफेस पे, बेलन पे, इस पे स्टिक ना हो, चिपके ना, इसलिए। और बेलन की हेल्प से मैंने इसे बेल लिया है, इस तरह से चपाती बना ली है। अब मैंने लिए हैं Wooden Blocks. आप किसी भी डिजाइन के वुडन ब्लॉक ले सकते हैं। मैंने सर्कल और रेक्टेंगल में लिए हैं वुडन ब्लॉक। टेल्कम पाउडर इस तरह से लगाकर और जो क्ले हमारा है उसके ऊपर Wooden Blocks के मुझे प्रिंट लेने हैं। गाइस, जैसा कि इंट्रो में मैंने आपको बताया था, मुझसे यहाँ पर कुछ मिस्टेक हुई है, वो शूट में मिस्टेक हुई है। मैंने यहाँ पर जो क्लिप शूट करनी थी, वहाँ पर कैमरा ऑफ़ कर दिया बाय मिस्टेक और जो मुझे शूट नहीं करना था वहाँ पर मैंने ऑन कर दिया। बट कोई बात नहीं, मैंने कोशिश की है कि मैं पूरा इसे कवर करूँ। तो मैंने इस तरह से प्रिंट ले लिए हैं। अब मैं यहाँ ले रही हूँ सर्कल वाले ब्लॉक्स के भी प्रिंट और इन्हें भी मैं कट कर लूँगी नाइफ की हेल्प से। पेपर कटर की हेल्प से मैंने इस तरह से सर्कल एंड रेक्टेंगल डिजाइन्स को कट कर लिया है। गाइज आप किसी भी डिज़ाइन शेप्स के कटआउट्स ले सकते हैं, Wooden Blocks ले सकते हैं और आप इस तरह से कट कर सकते हैं। गाइज यहाँ पर थोड़ा सा वीडियो में मिस्टेक तो हुआ था, बट I hope कि मैंने आपको क्लियरली इसे एक्सप्लेन कर दिया है और आपको समझ आ गया है। तो ये हमारे कुछ पैच तैयार हुए हैं, क्ले पैच, और इनको हमने यहाँ पर कट कर लिए हैं। सो गाइज अब हमें इन पैच को यहाँ पर बॉटल पर स्टिक करने हैं। Fevicol की हेल्प से मैं इन पैचेस को यहाँ पर स्टिक कर रही हूँ, बट हमें रैंडमली इन्हें स्टिक करना है। इन डिजाइन्स को इस तरह से एडजस्ट करना है। कहीं पर मुझे इन्हें वर्टिकली लगाना है, कहीं पर हॉरिजॉन्टल लगाना है, बीच में सर्कल ले लेना है, कहीं पर मुझे रेक्टेंगल ले लेना है। इस तरह से हमें इसका डिजाइन बनाना है। गाइज आप चाहे जिस तरह से अपनी क्रिएटिविटी लगा सकते हैं और ब्यूटीफुल से इन्हें इस तरह से पैचेस को लगा सकते हैं। सो गाइज जब तक मैं ये पैचेस लगा रही हूँ तब तक आप एक बार चेक कर लीजिए क्या आपने चैनल सब्सक्राइब कर दिया। अगर नहीं किया है तो जल्दी से सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकन प्रेस कर दीजिए, वीडियो को लाइक भी कर दीजिए, एंड में कमेंट करना बिल्कुल नहीं भूलना है। तो गाइज इस तरह से मैंने कुछ कॉइल भी बना ली है और इसे बॉटल के नेक पे इस तरह से रोल कर रही हूँ। जो पार्ट मेरा यहाँ पर बच गया है बॉटल का इस तरह कवर करना है। कुछ सर्कल्स बना सकते हो या फिर मैंने यहाँ चिप्स बनाए थे इस तरह से क्ले के ही, वो मैं यहाँ पर नेक पे लगा देती हूँ। ये कंप्लीटली ऑप्शनल है, अगर आप चाहे तो इसे पूरा कॉइल से भी कवर कर सकते हैं। सो गाइज क्ले वर्क हो गया है कंप्लीट और अब हमें कलरिंग करना है, बट कलरिंग करने से पहले इसे कम्प्लीटली ड्राई होने देना है। ड्राई होने के बाद में हम करेंगे ब्लैक Acrylic कलर। कलर में आपको बिल्कुल भी पानी मिक्स नहीं करना है और हमने जो पैचेस लगाए हैं इनके एजेस में, डिजाइन में अच्छे से आपको कलरिंग कर देनी है। कोई भी पैच रहना नहीं चाहिए, बैकग्राउंड बिल्कुल विजिबल नहीं होना चाहिए। इस तरह से हमें इसे कम्प्लीटली ब्लैक Acrylic कलर से पेंट कर लेना है। कलर के ड्राई होने के बाद में ये बॉटल कुछ इस तरह का लगेगा। गाइस ये तो अभी से बहुत सुंदर लग रहा है, बट हमें इसे और भी सुंदर बनाना है। उसके लिए मैंने लिया है कैमल का फैब्रिक का Acrylic कलर, पर्ल कलर है, ये मेटेलिक कलर है, तो ये बहुत सुंदर लगेंगे। और मैं यहाँ पर डिफरेंट डिफरेंट शेड यूज करने वाली हूँ पर्ल कलर के। यहाँ मैंने लिया है टर्किश ब्लू कलर और स्पॉन्ज की हेल्प से मैं इसे पेंट कर रही हूँ। अगर आपके पास स्पॉन्ज नहीं है तो आप फिंगर से पेंट कर लीजिए, बट ब्रश का यूज नहीं करना है क्योंकि हमने जो पैच बनाया है उनके डिजाइन बहुत अच्छे से दिखने चाहिए। तो आप स्पॉन्ज से करेंगे तो डिजाइन अच्छे से दिखेंगे। रैंडमली किसी किसी पैच पे मैं टर्किश ब्लू कलर यूज कर रही हूँ, बीच बीच में कुछ पैचेस मैं इस तरह से छोड़ रही हूँ ताकि हम यहाँ पर दूसरा शेड यूज कर सकें।
Turkish blue colour complete करने के बाद में मैं यहाँ ले रही हूँ pink colour, same Camlin fabric का acrylic colour pink pearl colour. ये भी मेटेलिक कलर ही है, pearl colour means metallic colour है, तो ये भी बहुत सुंदर लगेंगे। मैं यहाँ पर सारे कलर्स मेटेलिक ही यूज करने वाली हूँ और बचे बचे कुछ पैचेस पे यहाँ पर पिंक कलर कर रही हूँ। फिर भी मैं बीच बीच में कुछ पैचेस छोड़ रही हूँ क्योंकि मैं यहाँ पर एक और ब्यूटीफुल सा शेड लेने वाली हूँ। गाइज इट्स कंप्लीटली ऑप्शनल, आपको एक शेड में कंप्लीट करना है, आप एक शेड में भी कंप्लीट कर सकते हो, दो तीन या चार शेड भी ले सकते हो। ये आपकी कंप्लीटली आपकी चॉइस पर डिपेंड करता है। अब मैंने यहाँ लिया है कैमलिन फैब्रिक का ग्रीन कलर, ये भी मेटेलिक कलर ही है और इस ग्रीन कलर को भी मैंने इस तरह से पैचेस पे कवर कर दिया है। कुछ पैचेस जो बचे थे उन्हें भी मैंने यहाँ ग्रीन कर लिया है, कॉइल भी ग्रीन कर लिया है और यहाँ मैंने लिया है थ्री डी Outliner. गाइज मैं यूज कर रही हूँ Golden थ्री डी Outliner और बचे हुए पार्ट में इस तरह से डॉट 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 मुझे लगा लेने हैं। सॉरी गाइज, ये वाला वीडियो का पार्ट भी अच्छे से शूट नहीं हुआ, बट आप समझ सकते हो कि किस तरह से मैंने डॉट्स लगाए हैं। कंप्लीट बॉटल होने के बाद में ये कुछ इस तरह की लगेगी और ये बहुत ही कलरफुल और सुंदर लग रही है। गाइज प्लीज कमेंट करके जरूर बताइएगा कि आपको ये Bottle Art कैसा लगा, क्योंकि इस वीडियो में रियली इस वीडियो में बहुत मेहनत लगी है शूटिंग में एंड एडिटिंग में। So guys love you all, thank you so much watching for till end and like, share and subscribe. Bye bye, see you soon with new creative idea. Thank you.